Hello friends, नमस्ते और आपका बहुत बहुत swagat krti hu humare YouTube channel पर। तो friends umeed krti hu ki aap sab theek honge, अच्छे से होंगे। तो friends aaj के वीडियो में हम जानेंगे कि friends rabbits की जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो क्या-क्या हैं और हम उनके हिसाब से उसकी केयर कैसे कर सकते हैं, तो वही हम आज की वीडियो में जानेंगे। तो friends चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नीड है वो है friends स्पेस, यानी जगह। Friends rabbits ko paalne k liye, उसकी केयर करने के लिए हमें जगह की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि friends अगर हमारे पास जगह नहीं होगी तो rabbits खेल नहीं पाएंगे, अगर खेल नहीं पाएंगे तो वो हैप्पी नहीं होंगे, तो इस तरीके से उसकी अच्छे से केयर हम नहीं कर पाएंगे। तो रैबिट को रखने के लिए हमारे पास जगह होनी बहुत ज़रूरी है। अगर आप एक से ज़्यादा rabbits रख रहे हो तो आपके पास जगह होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि friends ऐसा तो नहीं है कि हम अब सभी rabbits को एक ही केज में हम बंद कर देंगे या एक ही सेटअप में रखेंगे, उनको प्रॉपर घूमने के लिए जगह चाहिए। तो friends इसलिए हमारे पास जगह होना बहुत ज़रूरी है। सेकंड नीड है वो है friends rabbits की डाइट। Friends आपको rabbits की डाइट पता होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको rabbits की डाइट नहीं पता है तो friends मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। Friends ऐसा नहीं है कि हमें rabbits को दाल, चावल, रोटी या मसालेदार सब्जियाँ, फ्राइड सब्जियाँ, तो इस तरीके का खाना देना है। इस तरीके का खाना हम अपने rabbits को नहीं दे सकते हैं। Rabbits की मेन डाइट हे एंड ग्रास ही है। तो friends आप अपने rabbits को हे एंड ग्रास ही दीजिए, आपके रैबिट हेल्दी रहेंगे। थर्ड नीड है वो है friends आपका टाइम। Friends आप जितना अपने rabbits के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करेंगे उतना ही ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि friends इससे क्या होगा कि आपके और आपके रैबिट के बीच में बहुत अच्छी बॉन्डिंग बनेगी, जिससे कि आप अपने रैबिट को जब भी बुलाएंगे तो आपके पास भागा चला आएगा। फोर्थ नीड है वो है friends आप अपने rabbits को छुपने की जगह ज़रूर दीजिए, क्योंकि friends rabbits को थोड़ी सी भी आवाज़ बहुत ही ज़्यादा लगती है तो वो डर जाते हैं। तो friends उसे डर ना लगे, उसे एक तसल्ली रहे कि हाँ मैं सही जगह छुपा हुआ हूँ, तो इसलिए आप अपने रैबिट को हाइडी हाउस ज़रूर दीजिए, यानी छुपने की जगह। अगर आपके पास अलमीरा है, बेड के नीचे अगर वो रैबिट छुप जाते हैं तब तो कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपका रूम या सेटअप जहाँ पे भी आपने अपने रैबिट को रखा है वो खुला है, बिल्कुल भी छुपने की जगह नहीं है, तो friends आप अपने रैबिट को छुपने की जगह ज़रूर दीजिए। Friends अगर आप उसे हाइडी हाउस दे देंगे तो उससे क्या होगा कि उसको एक तसल्ली रहेगी कि हाँ वो छुपा हुआ है और वो सेफ़ है। नहीं तो friends rabbits बहुत ही ज़्यादा डर जाते हैं, जिसकी वजह से उसकी डेथ भी हो सकती है। फिफ्थ नीड है वो है friends chewing toys. Friends काफ़ी सारे सब्सक्राइबर्स ये भी सोच रहे होंगे कि ये च्यूइंग टॉयज़ क्या है। तो friends जिनको नहीं पता मैं उनको बता देती हूँ कि friends rabbits के जो दांत हैं वो टाइम टू टाइम बढ़ते रहते हैं। तो friends उन्हें कंट्रोल करने के लिए rabbits कुछ ना कुछ वो कुतरते रहते हैं। तो friends चाहे वो घर की स्लीपर्स हो, चप्पल हो या फर्नीचर हो, तो इस तरीके की चीज़ें वो कुतरना स्टार्ट कर देते हैं। वो ये सब चीज़ें ना कुतरे तो फ्रेंड्स इसलिए हम अपने रैबिट्स को च्यूइंग टॉयज़ देते हैं और ये फ्रेंड्स उसकी नीड है। सिक्स्थ नीड है वो है फ्रेंड्स वेटनरी डॉक्टर। फ्रेंड्स आप अपने रैबिट के लिए एक अच्छा वेटनरी डॉक्टर ज़रूर ढूंढ के रखिए ताकि उसको इन फ्यूचर भगवान ना करे कि रैबिट को कोई भी हेल्थ इशू हो, लेकिन अगर फ्यूचर में रैबिट को हेल्थ इशू होता है तो फ्रेंड्स आप अपने रैबिट को वेटनरी डॉक्टर को दिखा सकोगे। तो फ्रेंड्स इसलिए आपको एक वेटनरी डॉक्टर ढूंढना भी बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड्स काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता है कि रैबिट से भी वेट हमारे इंडिया में बहुत ही ज़्यादा कम है। तो फ्रेंड्स इसलिए आप एक अच्छे वेटनरी डॉक्टर को ढूंढ के रखिए। इन फ्यूचर अगर आपके रैबिट को कोई भी हेल्थ इशू हो तो आप अपने रैबिट को हेल्थ चेकअप करवा सको। सेवन्थ नीड है वो है फ्रेंड्स मैट्स। फ्रेंड्स अगर आप अपने रैबिट्स को केज में रखते हो तो फ्रेंड्स आपको केज में मैट्स को ज़रूर देना है, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप केज में मैट्स को नहीं दोगे तो फ्रेंड्स आपके रैबिट्स को सोरॉक्स हो सकते हैं। फ्रेंड्स सोरॉक्स में क्या होता है कि रैबिट्स के जो पैर है उसके नीचे के फर उड़ जाते हैं। तो फ्रेंड्स ऐसे रैबिट्स को प्रॉब्लम ना हो तो फ्रेंड्स इसलिए आप अपने रैबिट्स को मैट ज़रूर प्रोवाइड कीजिए। फ्रेंड्स ये रैबिट्स की नीड्स का ये पार्ट वन है, मैं इसका जल्दी ही पार्ट सेकंड भी लेकर आऊँगी। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो मेक श्योर इस वीडियो को लाइक करना, अगर चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, thanks for watching.